जब पता पड़ेगा कौन की माँ ने दूध पिया है, किसी ने कच्चा पिया रैया किसी ने सेठ नहीं का पिया है। और मलंगा मैं जगन गुजर और जसवंत को मारने के लिए साझेदारी में नहीं मारा, इसलिए मुझसे खिलाफ है और तू लड़ ले, तेरी मर्जी पर है जब। और तू प्रसाद हमारे प्रसाद के लंबे हाथ होते हैं, तेरी मर्जी हो तू गिरफ्तारी दस नहीं के तो दस महीना दस साल भी कर ले मेरी, तो मैं गुजर से पैदा, तू सारे गोरे से पैदा नहीं। अब मेरे में उसमें क्या फर्क रहा, जिक मेरे से चैलेंज दे रहा है कि जहां डंग जंगल तेरी माना दूरी पिए, मैं बाड़ी जाऊंगा तेरे घर पे, प्रशासन को रोक। अब मैंने कहा था इसने मुझको मुझ में उसमें क्या फर्क रहा था, कुछ नहीं। इसने मोटरसाइकिल चोरी पहले बदमाश था, मोटरसाइकिल चोर था, मैं डकैत रहा, मैंने बाड़ी में कभी चंदा नहीं किया, बदमाश था। अब क्या चंदा करूंगा मैं? इसके लिए छुट्टी पट्टी, इसकी पीठ में देवरा, इसकी घर पाऊं प्रशासन रोक। जब पता पड़े मोन ली पांच मिनट के लिए मैं तुझे तमाशा दिखा दूंगा जगह में गुजर कौन होते हैं, कौन ठाकुर होते हैं। तू क्या ठाकुर नहीं, तो सारे ठाकुर ठाकुर ही रहते हैं। पश्चिमी राष्ट्र में ठाकुर हैं, एमपी में ठाकुर हैं, पर तेरे से अन्याय किसी ने किया है। यहाँ भी बहुत बहुत ठाकुर विधायक हैं, सांसद हैं, पर तेरे से अन्याय नहीं किया।
तो आदाब, नमस्कार, गुड इवनिंग, सत श्री अकाल। एक बार फिर आप तमाम लोगों का स्वागत है CRIME TAK की कहानी के इस एपिसोड में। उम्मीद है पूरी फैमिली अच्छी होगी। अभी अभी आपने एक वीडियो देखी और इस वीडियो को आपने ध्यान से सुना होगा। इस वीडियो में जो शख्स है इसका नाम है डाकू जगन गुर्जर। Chambal के इतिहास का अब तक का शायद आखिरी डाकू। आखिरी इसलिए कह रहा हूं और अब तक का फिलहाल भी इसलिए कह रहा हूं क्योंकि Chambal का इतिहास कई सौ साल पुराना है। 500 से ज़्यादा वहां पे खतरनाक कुख्यात डाकू हुए हैं और क्या पता डाकुओं की कोई नई खेप आ जाए, क्योंकि Chambal बहुत दिनों तक, Chambal के बीहड़ बहुत दिनों तक बिना डाकुओं के नहीं रहते हैं, ऐसा कहा जाता है। वक्त वक्त पर दौर दौर में Chambal डाकुओं से आबाद रहा है, लेकिन कहा जाता है कि कोई आखिरी बड़ा डाकू Chambal में है या हुआ निर्भय गुज्जर के बाद जिसका एनकाउंटर हुआ था, तो जगन गुर्जर था। और आज की कहानी इसी जगन गुर्जर की है। और ये वीडियो दिखाने का मकसद ये था कि इस कहानी से इसका एक रिश्ता है। सोशल मीडिया का ज़माना है, हाईटेक हो चुके हैं हम सभी, तो फिर डाकू, क्रिमिनल ये लोग भी पीछे कैसे रहे? जो बंदूक से बातें किया करते थे अब वीडियो से बातें करते हैं। बंदूक की जगह पे गोली चलाने की बजाय अब वीडियो से फायरिंग कर रहे हैं। डाकू जगन गुर्जर, Chambal का डाकू, वो भी सोशल मीडिया को फॉलो करता है, सोशल मीडिया को जानता है। बल्कि उसके बारे में तो ये भी है कि उसने एक शख्स को रखा हुआ, एक ख़ास आदमी को, जो सिर्फ उसके सोशल मीडिया को हैंडल करे। उसी ने एक वीडियो अभी हाल में बनाया और इसको भेजा और ये वायरल हुआ। इस वीडियो में एक राजस्थान के एमएलए हैं, विधायक गिरिराज सिंह मलिंगा, उनको धमकी दी जान से मारने की। वीडियो में जो आपने सुना होगा वो ये कह रहा है कि सिर्फ 2 घंटे के लिए पुलिस प्रशासन को अलग कर दो, हटा दो, 5 मिनट में तमाशा दिखा दूंगा।
कुछ पुरानी दुश्मनी दोनों में चली आ रही है और उसको लेके धमकी दी गई। अब एक कांग्रेस की सरकार है राजस्थान में और वहां के एमएलए को धमकी एक डाकू दे तो पुलिस का पैनिक होना लाजमी है। और इसी के बाद पुलिस हरकत में आई। करीब 130 किलोमीटर के दायरे में तीन स्टेट्स में चंबल फैला हुआ है, मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश। तो उस चंबल की बीहड़ में पुलिस की कई टीमें सर्च ऑपरेशन में लगी रही और आखिरकार मंडे को एक तस्वीर सामने आई जिसमें डाकू जगन गुर्जर पुलिस स्टेशन में पुलिस वालों के बीच में है। कहा गया कि उसे पकड़ लिया गया। हालांकि उसकी गिरफ्तारी को लेकर तमाम शक और सवाल उठ रहे हैं और उसकी वजह इस कहानी से आपको पता चलेगी, क्योंकि अपने करीब 27-28 साल के लंबे डाकूगिरी में डाकू जगन गुर्जर कभी पुलिस के हाथों पकड़ा नहीं गया। चार बार उसने खुद को सरेंडर करवाया अपनी मर्जी से, अपनी शर्तों पर। कोई डाकू ये कहे कि उसकी गर्लफ्रेंड को पुलिस पकड़ ले और कहे कि मैं भी अब गिरफ्तार होना चाहता हूं, लेकिन शर्त यह है कि मेरी गर्लफ्रेंड के साथ मुझे रखना और बाकी भी शर्तें हैं और पुलिस मानती है, तो आप सोचिए कि उसकी दहशत का आलम क्या होगा। तो आज की कहानी है डाकू जगन गुर्जर की। बहुत सारे लोग बहुत दिनों से फरमाइश कर रहे थे, लेकिन अब चूंकि इसमें अपडेट आया, अभी दो दिन पहले उसकी गिरफ्तारी हुई है, ये कि शायद पांचवीं बार सरेंडर किया, तो इसीलिए ये कहानी आपके सामने है। बात 1994 की है। चंबल के हर डाकुओं की तरह ही डाकू जगन गुर्जर की कहानी भी शुरू होती है। एक किसान परिवार में पैदा हुआ, धौलपुर इलाका, धौलपुर से लगा हुआ चंबल, वहीं बड़ा हुआ। बहन थी, बहन की शादी हुई, गांव में रहता था। जमीन को लेकर दूसरी पार्टी से झगड़ा हुआ, झगड़े में मारपीट हुई और ऐसी एक लड़ाई के दौरान जगन गुर्जर का के जो जीजा थे उनकी मौत हो गई, यानी उनका कत्ल हो गया। इस कत्ल के बाद जगन गुर्जर को बड़ा गुस्सा आया और उसने कहा कि वो बदला लेगा। इसके बाद उसने भी हमला किया। गांव के एक शख्स को जिसने उसके जीजा को मारा था, उनमें से एक को उसने मार डाला। मारने के बाद अब पुलिस का खौफ कि पुलिस पकड़ लेगी, जेल जाना पड़ेगा, उससे बचना भी है, तो क्या करे। तो चंबल के आसपास के इलाके में जो लोग भी रहते हैं जिनकी कहानियां डाकू और बीहड़ से शुरू होती है, उन्हीं की कहानी की तरह जगन गुर्जर की भी कहानी शुरू हुई। उसे लगा कि पुलिस और कानून से बचने का और एक ही रास्ता है और वो है चंबल के बीहड़ की तरफ कूच करो, और वो भी चंबल की बीहड़ की तरफ निकल पड़ा। जब ये गया तो इसके साथ इसकी बीवी थी, तीन भाई थे।
चार लोग हुए और एक अकेली महिला थी जो इसके साथ और भी गई। अब ये पांच लोग थे, पांचों चंबल में पहुंचते हैं। पहुंचने के बाद पुलिस से तो छुप गए, अब जिंदगी कैसे चले, खाना पीना कैसे चले। तो चंबल में जाने के बाद और तो कोई काम होता नहीं है, वहां आप ना नौकरी कर सकते हैं, ना खेती कर सकते हैं, ना फिर आप किसी की मजदूरी कर सकते हैं। ऊबड़ खाबड़ बीहड़ चंबल, एक ही काम कर सकते हैं वहां, और वो है डाकूगिरी। आप डाका डालें, आप लोगों से छीना झपटी करें, पकड़ करें, किडनैप करें, रैंसम वसूलें। तो जगन के पास भी और कोई रास्ता था नहीं। फिर उसने अपनी डकैती शुरू कर दी। करीब पांच लोगों से एक गैंग बनाया और इस गैंग के जरिए अब लूटपाट शुरू कर दी। धीरे धीरे लूटपाट में महारत हासिल हुई, कामयाबी मिली, फिर गैंग बढ़ता गया, वक्त बीता। पांच के बाद अब करीब पच्चीस लोगों का गैंग हो चुका था डाकू गुर्जर का। उस दौरान में उस चंबल में और भी बहुत सारे गैंग थे, गिरोह थे डाकुओं के अलग अलग, सब अपना अपना काम कर रहे थे, ये भी कर रहा था। इस बीच में अब जगन के पिता गांव में रह गए थे, उन्होंने अपने बेटे का साथ नहीं दिया। उन्होंने कहा मैं नहीं जाऊंगा, और वो गांव में ही तब तक रहे। लेकिन फिर वक्त बीता और जगन गुर्जर का नाम हिट लिस्ट में आना शुरू हुआ। पुलिस उसे तलाश रही थी। धीरे धीरे उसके जो कारनामे थे वो बढ़ रहे थे। इस दौरान में चूंकि उसके जीजा की मौत हुई और बहन विधवा हुई, और जिस गांव में वह रहता था वहीं पे यह सब कुछ हुआ। जो सबसे पहला उसने आतंक का काम किया वो ये कि उस गांव में अब किसी की शादी नहीं होने देंगे, ये उसने कसम खाई। और उसने कहा कि अब ये जो उसका गांव था भभूतिपुरा, ये धौलपुर के डांग इलाके के पास है, तो जीजा की मौत का बदला उसने ऐसे लिया कि अब इस गांव से ना कोई डोली उठेगी ना कोई बारात आएगी। और जब जब किसी ने रिश्ते की बात की और शादी फिक्स हुई, इसके गैंग के लोग पहुंच जाते, गोलियां चलाते और सीधे कहते कि अगर यहां से डोली उठी या बारात आई दरवाजे पर तो तमाम बारातियों को भी मार देंगे और पूरे घर वालों को मार डालेंगे। डाकू जगन गुर्जर की दहशत इतनी थी कि लोगों ने कहा शादी नहीं करेंगे। कुछ लोगों ने गांव छोड़ दिया, कुछ जब शादी करते तो उस गांव से दूर कहीं और छोटे मोटे शहरों में चले जाते, वहां रिश्ता करते, वहां से अपने बच्चों की शादी करते, लेकिन उस गांव में शादी नहीं की। करीब दस साल तक, कहते हैं कि चौरानवे से लेके दो हज़ार चार तक इस भुवतीपुरा में कोई शादी नहीं हुई। दस साल के बाद पहली शादी हुई, और यह शादी किसकी थी? खुद डाकू जगन गुर्जर के जो भाई थे उनकी बेटी को इसने पाला था अपनी बेटी मानकर, और अब उस बेटी की शादी का वक्त आ गया। तब इसने उसी गांव में जाकर उस बेटी की शादी की, और फिर पहली बार तब उसने वो अपनी कसम हटाई और उसने कहा कि अब इस गांव में शादी हो सकती है। लेकिन उसके उस कसम की वजह से दस साल तक उस गांव में कोई डोली नहीं उठी, कोई बारात नहीं आई। इधर गैंग बढ़ता जा रहा था, लूटपाट डकैती सब बढ़ती जा रही थी। चंबल की बाकी डाकुओं की तरह इसका भी सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। लेकिन <clears throat> 2001 में जब इसने शादी की थी 2004 में, तो अब शादी भी करनी थी और भी कई चीज थी, तभी कहते हैं कि इसकी जो गर्लफ्रेंड थी उसके साथ वो एक बार फायरिंग में जो पुलिस का एनकाउंटर हुआ उसमें घायल हो गई, लेकिन हाथ नहीं आए ये लोग। पुलिस एनकाउंटर के बाद अपनी घायल प्रेमिका को लेकर डाकू जगन गुर्जर दूर के गांव के एक नर्सिंग होम में पहुंचता और वहां इलाज कराता है। गोली लगी थी उसकी प्रेमिका को, लेकिन इत्तेफाक से किसी मुखबिर से ये पता चल जाता है कि डाकू जगन गुर्जर अपनी प्रेमिका का यहाँ इलाज करा रहा है। पुलिस की टीम वहां दबिश डालती है। वहां से जगन गुर्जर तो भाग जाता है, लेकिन घायल उसकी प्रेमिका पकड़ी जाती है। जब वो पकड़ी जाती है तो डाकू जगन गुर्जर बेचैन हो उठता है। इसके बाद पहली बार, ये बात थी 2001 की, 2001 में ही पकड़ी गई थी उसकी गर्लफ्रेंड। तब वो पुलिस के पास पैगाम भेजाता है कि मैं सरेंडर करना चाहता हूं, लेकिन शर्त यह है कि मेरी गर्लफ्रेंड और मैं साथ रहेंगे और पुलिस जो है हमें अलग नहीं करेगी। डाकू जगन गुर्जर की कारस्तानियों से पुलिस वैसे ही परेशान थी, उसे लगा चलो उसकी ये शर्त मान लेते हैं। 2001 में उस वक्त वहां पे सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस थी SP Biju George Joseph. Biju George Joseph SP थे। उनके सामने आखिरकार शर्त जब पुलिस ने मान ली कि तुम्हारी तुम्हारी प्रेमिका को तुम्हारे साथ रखेंगे, तो उसने जाकर उनके सामने सरेंडर किया, अपने हथियार डाले, अपने गैंग के साथ हथियार डाले 2001 में। इसके बाद उसे जेल भेज दिया गया, वो जेल में रहा, लेकिन फिर जमानत पर वो बाहर आ गया। जमानत पर वो जब बाहर आया तो उस वक्त की बात थी ये 2007 की, करीब छह साल जेल में रहा, छह सात साल। जेल से बाहर आने के बाद इसने फिर से डाकाजनी शुरू कर दी, लेकिन अब भी डाकू जगन गुर्जर का उतना नाम, उतना उतनी दहशत नहीं थी उस वक्त तक या उससे पहले जो आखिरी निर्भय गुज्जर की थी। लेकिन एक इंसिडेंट ऐसा होता है जिसके बाद एक साथ तीन स्टेट की पुलिस अब डाकू जगन गुर्जर के पीछे पड़ जाती है। और यह मामला है 2008 का। राजस्थान में उस वक्त चीफ मिनिस्टर थी वसुंधरा राजे सिंधिया। राजस्थान में गुर्जरों का एक आंदोलन चल रहा था, गुर्जर आंदोलन। उनकी अपनी मांगे थी, बहुत सारी जगह पर ट्रेन भी रोकी गई, बहुत सारी चीजें हुई। तो ये बेल पे बाहर था डाकू, ये भी गुर्जर थे। इस आंदोलन में ये भी कूद गया, इस आंदोलन में हिस्सा लिया अपने इलाकों में। गुर्जर की एक तरफ से लामबंदी की।
और जो गुर्जर की मांग थी सरकार मान नहीं रही थी, गुर्जर आंदोलन को दबाने की कोशिश हो रही थी, साजिश हो रही थी। ये बात डाकू जगन गुर्जर को भी पता चली। इसके बाद उसने एक ऐलान किया और इस ऐलान ने पूरे राजस्थान में हड़कंप मचा दिया। धौलपुर में, चूंकि वसुंधरा राजे सिंधिया राजघराने की है, माधवराव सिंधिया की बहन थी, बहन है वो, सिंधिया जी नहीं है, तो उनका एक महल था धौलपुर में। डाकू जगन गुर्जर ने कहा कि अगर गुर्जरों की मांगे नहीं मानी गई, आंदोलन को कुचला गया, तो वसुंधरा राजे सिंधिया के इस महल को बम से उड़ा देगा। अब एक मुख्यमंत्री के महल को उड़ाने की धमकी एक डाकू दे रहा है। पुलिस हरकत में आती है। अब Chambal में दबिश डाली जाती है, वो तब तक Chambal भाग जाता है। उसकी तलाश होती है, मिलता नहीं। एमपी और यूपी पुलिस को भी अलर्ट किया जाता है, वो मिलता नहीं है। इधर महल की सुरक्षा बढ़ा दी जाती है। और आखिरकार जब तमाम कोशिशों के बावजूद नहीं पकड़ा जाता तो फिर उसके ऊपर ग्यारह लाख, इलेवन लाख रुपीस का इनाम डिक्लेयर करती है राजस्थान पुलिस और कहती है कि जो भी उसको पकड़वाएगा उसे ग्यारह लाख रुपए का इनाम दिया जाएगा। अब ग्यारह लाख का इनाम सुनकर पुलिस वाले भी और ज़्यादा थोड़े मेहनत करने लगते हैं कि चलो ग्यारह लाख इनामी डाकू को पकड़ेंगे, पैसे मिलेंगे। अब दबिश और तेज़ हो जाती है, Chambal के कोने कोने पे छापे मारे जाते हैं, लेकिन जगन उनके हाथ नहीं आता। लेकिन पुलिस की इस घेरेबंदी से वो परेशान हो जाता है और उसे लगता है कि पुलिस एनकाउंटर भी ना कर दे। आखिरकार ट्वेल्थ जून, बल्कि थर्टीएथ जनवरी 2009, जगन्नाथ मेला होता था वहां पे एक कैमरी गांव में, और उस वक्त सचिन पायलट जो थे वो सेंटर में मिनिस्टर थे और अभी राजस्थान के डिप्टी सीएम हैं। तो सचिन पायलट को उस मेले में चीफ गेस्ट के तौर पर आना था। जगन गुर्जर उन तक मैसेज पहुंचवाता है कि मैं सरेंडर करना चाहता हूं। और 2009 में अब चूंकि सरकार भी बदल गई, वसुंधरा राजे हट गई, गुर्जर आंदोलन शांत हो चुका था, तो 30 जनवरी 2009 को दूसरी बार अपनी शर्तों के साथ डाकू जगन गुर्जर सचिन पायलट के सामने अपने गैंग के साथ सरेंडर कर देता है। उसे फिर से जेल भेज दिया जाता है। ये सेकंड सरेंडर था उसका। इसके बाद फिर वो लंबे वक्त तक जेल में रहता है। बहुत सारे मुकदमे थे, धीरे धीरे मुकदमे कम होते जाते हैं, सारे मुकदमे में वो बरी होता जाता है और ये सारी चीजें चलती रहती हैं। कुछ दिनों के बाद, कुछ सालों के बाद वो फिर से जमानत पर बाहर आ जाता है। अब तक वो दो बार जेल जा चुका था, दो बार जमानत पर बाहर आ चुका था। बाहर आने के बाद वो फिर से Chambal का रुख करता है, फिर से अपना गैंग खड़ा करता है, फिर से लूटपाट करता है।
एक इंसिडेंट होता है जिसमें वो एक गांव में बदला लेने के लिए घुसता है और वहां की महिलाओं को उनके कपड़े उतार कर उन्हें एक घंटे तक गांव में घुमाता है। इसको लेके फिर पुलिस हरकत में आती है और अब उसकी फिर से ज़ोरों शोर से तलाश शुरू होती है। वो जाकर बाजार में गोलीबारी करता है, दुकानदारों को मारता है। पुलिस एक बार फिर हरकत में उसे ढूंढती है। आखिरकार फिर एक बार दबिश पड़ती है और 19 अगस्त 2018 को तीसरी बार वो उस वक्त की आईजी थी वहां पे मालिनी अग्रवाल, उन तक मैसेज पहुंचाता है कि मैं सरेंडर करना चाहता हूं। पुलिस उसको पकड़ने में नाकाम थी। थर्ड टाइम, पहली बार 2001 में सरेंडर किया, दूसरी बार 2009 में सरेंडर किया, तीसरी बार 2018 में आईजी के सामने जाकर डाकू जगन गुर्जर ने सरेंडर कर दिया। एक बार फिर से उसे जेल भेजा गया। वो जेल भेजा गया और इसके बाद 18 की बात थी, फिर वो करीब साल डेढ़ साल जेल में रहा। इस दौरान में उसके ऊपर कुल करीब 79 केसेस थे मुकदमे। इनमें से 78 में वो बरी हो गया क्योंकि कोई विटनेस नहीं आया, दहशत इतनी थी। सिर्फ एक केस में उसे सजा हुई, वो भी 10 साल की, और वो केस था पुलिस के साथ एनकाउंटर का, जिसमें इसने गोली चलाई थी। 80 में से 79 केसेस में बरी, एक केस में 10 साल की सजा। <coughs> राजस्थान हाईकोर्ट ने <coughs> 2019 में, बल्कि हाँ 19 में उसे जमानत दे दी। जमानत में वो फिर बाहर आया, लेकिन अपनी हरकतों से बाज नहीं आया। फिर उसने वही गुनाह के रास्ते अख्तियार किए, वही Chambal, वही डाकूगिरी, वही सारी चीजें। इसके बाद फिर उसने एक बड़ा अटैक किया, गोलियां चलाई बाजार में, वसूली की। फिर पुलिस की टीम उसके पीछे पड़ी, काफी कोशिश के बावजूद फिर भी हाथ नहीं आया। 2019 के एंड में एक बार फिर उसे लगा कि अब पुलिस उसके ऊपर दबिश डाल रही है, उसका मन भर गया शायद बाहर रहने से। फिर अपनी शर्तों पे वो उस वक्त के एसपी के पास पहुंचता है और उनके सामने जाकर सरेंडर कर देता है। 2001 से लेकर 2019 तक चार बार डाकू जगन गुर्जर सरेंडर करता है, तीन बार जमानत मिलती है उसे। ये शायद Chambal के इतिहास का पहला मामला है ऐसा कि डाकू को कभी पुलिस पकड़ नहीं पाई, उसने हमेशा सरेंडर किया और फिर बाहर आया और फिर जुर्म किया। इसके बाद वो फिर जेल चला जाता है। 2020 में उसे फिर जमानत मिल जाती है। हालांकि इस बार जमानत का विरोध भी होता है, लेकिन उसे जमानत मिल जाती है। वो फिर बाहर आता है। बाहर आने के बाद अब उसकी दुश्मनी होती है उसी के इलाके के जो एमएलए थे गिरिराज सिंह मलिंगा, उनके साथ।
और इसके आने के बाद सब कुछ ठीक चल रहा था, बीच में कोरोना था, सारे लोग खामोश थे, वो भी खामोश था, चंबल भी खामोश थी। लेकिन इधर कोरोना का कहर कम हुआ, उसका कहर फिर शुरू हो गया। गांव में जाकर उसने लूटपाट की, बहुत सारी चीज़ें, गोलियां चलाई दुकानदारों पर, और उसके बाद फिर एक वीडियो जारी कर दिया। और ये वीडियो था मलिंगा के खिलाफ जो सिटिंग एमएलए कि जान से मार डालेंगे, जो आपने शुरू में सुना। इसके बाद अब पुलिस फिर हरकत में आई। राजस्थान विधानसभा में बजट सेशन शुरू होने वाला था। एक सिटिंग एमएलए जो सरकार का हिस्सा है उसको जान से मारने की धमकी एक डाकू दे रहा है, तो पुलिस के ऊपर दबाव, प्रेशर था। पुलिस को लगा कि इससे पहले कि सेशन शुरू हो राजस्थान विधानसभा में हंगामा हो, काम करना चाहिए। पुलिस की कई टीमें बनाई गई, 130 किलोमीटर के दायरे को छाना गया और आखिरकार सोमवार को ये तस्वीर सामने आई, मुस्कुराता हुआ एक चेहरा पुलिस स्टेशन में पुलिस वालों के इर्द गिर्द डाकू जगन गुर्जर का। लेकिन पुलिस का ये कहना था कि हमने इसे गिरफ्तार किया है, लेकिन कोई मानने को तैयार नहीं है इतिहास को देखते हुए। आज तक 28 साल में कभी वो गिरफ्तार नहीं हुआ। इस बार भी पुलिस स्टेशन में मुस्कुराते चेहरे के साथ है वो, और सबको यही लगता है कि इस बार भी उसने सरेंडर किया, कुछ समझौता किया, कुछ शर्तें रखी हैं। और पुलिस को भी लगा कि चलो एक एमएलए का मामला है, कम से कम उठा लिया, आप जेल भेजेंगे। हालांकि उसके ज़्यादातर मुकदमे जो है वो उसमें बरी हो चुका है, एक 10 साल वाली सज़ा बाकी है, बाकी कोई विटनेस सामने आता नहीं। इसके बाद कुछ नए मुकदमे अब हाल के ज़रूर जुड़े, जो कहते हैं अब 100 के ऊपर हो गए। तो अब यहाँ से भी पुलिस ने उसको पकड़ तो लिया, फिर जेल भेज दिया, लेकिन अब एक बार वो फिर बाहर निकलेगा और क्या फिर से वही काम करेगा, ये सवाल है। बात सिर्फ इतनी तक नहीं है। जब वो एक बार जेल से बाहर आया तो उसने सेकंड टाइम 2000 ये नाइन की बात है, तब उसने कहा था वो जुर्म का रास्ता छोड़ देगा। उसने अपनी बीवी को उस वक्त उसके इलाके में विधानसभा का चुनाव था, बाईपोल उपचुनाव, उसने खड़ा किया, लेकिन उसकी बीवी बुरी तरह से हार गई और उसके बाद फिर वो चंबल की तरफ रुख कर गया। अगर शायद उसकी बीवी जीत जाती चुनाव में तो कहानी कुछ और होती, लेकिन उसकी बीवी चुनाव हार गई और वो फिर से चंबल का उसने रुख किया। तो कुल मिलाकर चंबल का ये वो आखिरी डाकू जिसने हमेशा अपनी मर्जी से सरेंडर किया, हमेशा अपनी मर्जी से पुलिस के सामने गया, पुलिस उसे कभी पकड़ नहीं पाई। इतने बरस बीत गए। तो ये कहानी एक तरह से हमारी पुलिस के ऊपर भी आईना दिखाती है कि एक डाकू अपनी मर्जी से अपनी शर्तों पे कब तक यूं ही समझौता कर समर्पण करता रहेगा और कब तक हम लोग इसी तरह से सरेंडर कराते रहेंगे। हालांकि चंबल का इतिहास है, 500 से ज़्यादा ऐसे डाकू हुए जो मैंने आपको शुरू में कहा, उनमें बहुत सारे के इनकाउंटर हुए, बहुत सारे पकड़े गए, बहुत सारे का खात्मा हुआ, बहुत सारे सुधर भी गए, बहुत सारे ने चुनाव का रास्ता अख्तियार किया, बहुत सारे राजनीति में आए।
लेकिन डाकू जगन गुर्जर की कहानी इन सबसे बिल्कुल अलग थी। राजनीति में आने की कोशिश की, नाकाम रहा बीवी के जरिए। हालांकि पुलिस को इसने हमेशा चकमा दिया और एक बार फिर से यह पुलिस की गिरफ्त में है। दो दिन पहले ही पकड़ा गया है। Chambal का आखिरी डाकू जो इस वक्त पुलिस के कब्जे में और शिकंजे में है। तो ये थी कहानी डाकू जगन गुर्जर की। अब कहानी को खत्म करें उससे पहले सिलसिला। अनिल चौहान, इनका जन्मदिन है। अनिल चौहान कोरोना वॉरियर हैं, इनको कोरोना हुआ था और इत्तेफाक की बात यह थी कि अनिल चौहान यहाँ दिल्ली में रहते हैं और इनकी जो सिस्टर है वो यूएस में है, न्यूयॉर्क में, अलका राणा जी। कल इनका फ़ोन भी आया था, अच्छा लगा बात कर, CRIME Tak फैमिली से जब भी बात करता हूँ अच्छी अच्छा लगता है। तो वो परेशान भी थी पूरी फैमिली, क्योंकि यहाँ पे वो कोरोना में थे, वो वहाँ यूएस से कुछ कर नहीं सकते थे, लेकिन अब ठीक है और ऊपर वाला हमेशा ठीक रखे। तो हैप्पी बर्थडे अनिल चौहान, और आप लकी हैं कि आपको प्यार करने वाली ऐसी बहन, ऐसे फैमिली के लोग मिले हैं। आप हमेशा अच्छे रहें, खुश रहें। एंड thanks Alka Rana ji आपका भी। इसके अलावा कनिष्का व्यास जी का भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे कनिष्का। नितिन और प्रियंका वत्स, इन्होंने भेजा है पटना सिटी से। पटना सिटी से मेरी बहुत सारी यादें जुड़ी हुई हैं। दीपक का भी आज जन्मदिन है, हैप्पी बर्थडे दीपक। संदीप सिंह ने भेजा है और सिद्धि से, एमपी से है। इसके अलावा राकेश कुमार श्रीवास्तव जी का भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे राकेश जी, आप हमेशा अच्छे रहे। और शुभम श्रीवास्तव इनके बेटे हैं, उन्होंने भेजा है। इसके अलावा रक्षित बागाइत, रक्षित बागाइत, इनका भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे रक्षित। और क्षितिज बागाइत जी ने भेजा है, इनके बेटे हैं। दिलीप का भी आज जन्मदिन है और कौशल कुमार ने भेजा, इनके दोस्त हैं, हैप्पी बर्थडे दिलीप। इसके अलावा जसवंत चारू, बल्कि जस, जसवंत घारू, इनका भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे जसवंत घारू जी, नीमच से हैं ये, और thanks आपके मेल के लिए। मलिक अली, इनका भी आज जन्मदिन है, हैप्पी बर्थडे मलिक अली साहब। आपने एक लंबा मेल लिखा है, मैं उसको पूरा पढ़कर आपको जरूर जवाब दूंगा। ये पाकिस्तान से हैं लेकिन यूएस में रहते हैं। कनिष्का व्यास हैं, इनका भी जन्मदिन है, बल्कि मैंने अभी विश भी किया। इसके अलावा सुशांता साहा, इनका भी आज जन्मदिन है, तो हैप्पी बर्थडे सुशांता साहा। और प्रोतिवा साहा, इन्होंने भेजा है, उनके पति हैं। इसके अलावा जेम्स शाह और मिशामी शाह, इनका भी, इनकी आज एनिवर्सरी है, तो आप दोनों को बहुत बहुत बधाई। पूजा एंड विनायक की भी एनिवर्सरी, आप दोनों को ही बधाई। अनुपम चंद्रा जी ने भेजा है। इसके अलावा शाहीन यूनुस सिकलीगर, इनकी भी एनिवर्सरी, आप दोनों को बहुत बहुत मुबारक। कतर से हैं लेकिन महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। आदर्श तिवारी जी ने एक मेल लिखा है, ये यूपी में है। इन्होंने कहा कि मैं अभी यूपी पुलिस में ज्वाइन किया है इन्होंने, और इन्होंने ये भी कहा कि मैं पुलिस में अच्छा काम करूंगा। पुलिस के बारे में इन्होंने ये लिखा कि आप जब कई बार पुलिस की तारीफ करते हैं तो अच्छा लगता है, बुराई करते हैं तो दूसरा चेहरा दिखता है, पर मैं कोशिश करूंगा पुलिस का चेहरा बदले, अच्छा काम करूं। मेरी यही दुआ है आदर्श तिवारी जी, क्योंकि पुलिस के बारे में हम लोग ये मान कर चलते हैं, यकीन करते हैं कि वो अच्छा काम करे ताकि लोगों को परेशानी ना हो। और आप जैसे यंग लोग आएंगे तो पुलिस में सुधार भी होगा, बदलाव भी होगा, ईमानदारी भी होगी। और यही दुआ है मेरी, आप अच्छा करें। और थैंक यू, आपने जो इज्जत दी बड़ा भाई बताकर। आप हमेशा खुश रहें, अच्छे रहें और खूब नाम कमाएं। यूपी पुलिस में खासतौर पर खूब नाम कमाएं। जितेंद्र कुमार शर्मा हैं और इन्होंने एक अलिया भूत लाइट वेस्ट बंगाल में है, उसकी कहानी सुनना चाहते हैं। सतीश दुथडे हैं और नीलेश दुधडे, इन्होंने मेल लिखा और इनकी दादी लिम्बा बाई नामदेव, इनकी आठवीं डेथ एनिवर्सरी थी, उसके बारे में उन्होंने लिखा था। तो ऊपर वाला आत्मा को शांति दे। डिम्पल शर्मा जी हैं और ये स्वामी दिव्यानंद बाबा की कहानी सुनना चाहते हैं। इसके अलावा बुद्धा राम गुर्जर, ये डाकू जगन गुर्जर की कहानी सुनना चाहते थे, जो आज मैंने आपकी फरमाइश पूरी कर दी। इसके अलावा राज श्रॉफ हैं, 2008 अहमदाबाद बॉम्ब जो ब्लास्ट हुआ था वो और सूरत का कनेक्शन वो जानना चाहते हैं, तो सुनाऊंगा कभी। अजय सांगवान जी हैं ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया से। इसके अलावा संतोष कुलकर्णी हैं मुंबई से, राहुल कुमार झा हैं, मोहम्मद रफ़ी की कहानी सुनना चाहते हैं। प्रवीण कुमार सिंह जी हैं सोनभद्र से, मीनाक्षी गुरुंग हैं उत्तराखंड से, और ये नवसारी के घर की कहानी सुनना चाहती है, उस पर कोई फिल्म भी बनी है, गुजरात की कहानी है, मैं कभी ज़रूर सुनाऊंगा आपको। प्रीतम शिंदे जी हैं, ये मोसाद की कोई कहानी सुनना चाहते हैं। मसरूर आलम हैं अररिया से। इसके अलावा एगस्टाइन पुजारी हैं, एक स्टोरी की फरमाइश उन्होंने भी की है। मोहम्मद निज़ामुद्दीन है, ये मेरी कहानी सुनना चाहते हैं। और प्रबल प्रताप सिंह है, rain coat killer South Korea की कहानी है, फेमस कहानी है, वो सुनना चाहते हैं, मैं ज़रूर आपको सुनाऊंगा। तो आज कहानी में इतना ही है, आपसे मुलाकात होगी कल रात नौ बजे किसी नई कहानी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you very much.